नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं defence and security के सेट टू के डिस्कशन को। पिछला सेट ऑलरेडी यूट्यूब पे अपलोड कर दिया गया है। अगर आप पुरानी वीडियोस को एक्सेस करना चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए और प्लेलिस्ट को एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पर से सभी पुरानी वीडियोस आपको एक जगह पे मिल जाएंगी। ये पूरा का पूरा जो है यूपीएससी का एक क्रैश कोर्स हम रन कर रहे हैं Current Affairs के लिए 2020 की को ध्यान में रखते हुए। Alright, at the same time बताना चाहूँगा, ये वाले जो, जो भी हम यहाँ पे Current Affairs discuss कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि केवल ये यूपीएससी के लिए लाभदायक हैं, और भी कई सारे एग्जाम्स हैं जिनके लिए ये यूजफुल साबित हो सकता है। राइट, सो स्टार्ट करते हैं। मेरे साथ मेरा नाम है Anirudh. इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल जिसका नाम है Anirudh सर। ध्यान रखिएगा, ये मेरी यूनिक आईडी है। ट्विटर पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, this is my Twitter handle. StudyIQ ने रिसेंटली अपनी ऐप को लॉन्च किया जिस पे बहुत ही बेहतरीन रिस्पांस आया और इस ऐप के ऊपर कई सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। UPSC past year prelims के डिस्कशन का कोर्स जो है वो अवेलेबल करवाया गया है। 2011 से 2019 के सभी पेपर्स हमने यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज कवर किए हैं। आप वहाँ पर से जाके इस कोर्स को बाय कर सकते हैं। क्लियर? इस वीडियो में हम इन सब विषयों के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले जो बहुत ही फेमस रहा, चीफ ऑफ defence staff. लंबे समय से भारत बात कर रहा था कि हम चीफ ऑफ defence स्टाफ को अब इसकी नियुक्ति करेंगे, अब इसकी नियुक्ति करेंगे, लेकिन फाइनली 2019 में इसकी नियुक्ति जो है फाइनली हो चुकी है। Second, Indian tri services command unit, बहुत ही इंटरेस्टिंग है ये। ये भी हाल ही में स्थापना की गई है 2019 में। ये क्या है, इसकी क्या खासियत है, इसके बारे में बात करेंगे। राइट, इसके बाद तीसरे नंबर पे बात की जाएगी नो फर्स्ट यूज डॉक्ट्रिन की। ये केवल न्यूज़ में था, आपको ब्रीफली बताया जाएगा नो फर्स्ट यूज डॉक्ट्रिन क्या होती है और कौन सा देश इसको फॉलो करता है, कौन सा देश इसको फॉलो नहीं करता। सबसे पहले किस देश ने इसको फॉलो करना शुरू किया था। और अंत में हम बात करेंगे दो साइबर सिक्योरिटी से जुड़े हुए टॉपिक्स के बारे में। एक तो critical information infrastructure security in India और दूसरा है Indian cyber crime coordination centre, जिसकी हाल ही में स्थापना की गई हमारे होम मिनिस्टर के द्वारा। सो वन बाय वन करके स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले एक सिंपल सा सवाल है, which among the following is correct regarding the chief of defence staff CDS। There is no age limit for the post of chief of defence staff. Alright, पहला स्टेटमेंट ये है, general Bipin Rawat has been appointed as the country's first chief of defence staff. पहला स्टेटमेंट यहाँ पे साफ-साफ जो है वो गलत है। यहाँ पर एज लिमिट दी गई है, पैंसठ साल की एज लिमिट जो है वो दी गई है, ठीक है। Second thing, general Bipin Rawat has been appointed as country's first, बिल्कुल सही बात है। जनरल बिपिन रावत जो कि हमारे आर्मी के चीफ इसके पहले रह चुके हैं, उन्हीं को यहाँ पर जो कंट्री का पहला सीडीएस जो है घोषित किया गया है। So second is right, first is false, option two will be the correct answer, two only is the correct answer. अब इसके बारे में बात कर लेते हैं, चीफ ऑफ defence स्टाफ ये क्या है, ठीक है। Ministry of Defence created the post of Chief of Defence Staff to provide effective leadership at the top level. अभी तक क्या था, जैसे कि आपको मालूम है, हमारी जो पूरी की पूरी सेना है वो तीन भागों में है, ठीक है। एक हमारी आर्मी है, ठीक है, जिसको मिलिट्री कह सकते हैं या फिर, ठीक है, एक हमारी नेवी है जिसको हम कह सकते हैं नौसेना, और एक है हमारी एयरफोर्स, जिसको हम कह सकते हैं वायुसेना। इन सबके अपने अपने चीफ होते हैं, सबके अपने अपने जो चीफ होते हैं, आर्मी चीफ है, नेवी चीफ है, उसके बाद आपका एयरफोर्स का चीफ है, राइट। यहाँ पर यह कहा जा रहा था कि इफेक्टिव लीडरशिप नहीं आ रही। बेसिकली प्रॉब्लम ये थी कि कोऑर्डिनेशन की कमी थी, इन तीनों जो बेसिक, अ, सेनाएँ हैं इन तीनों के बीच में कोऑर्डिनेशन की कमी थी। इनके बीच में कोऑर्डिनेशन को स्थापना करने के लिए एक सीडीएस बनाया गया है, ठीक है, इसे कहा जाता है CDS, effective leadership at the top level. Basically पूरे के पूरे आप कह सकते हैं भारत की पूरी की पूरी सेना को नेतृत्व देने के लिए, ठीक है, एक सीडीएस की पोस्ट को बनाया गया है। जो सीडीएस की पोस्ट है, ऐसा नहीं पहली बार इसकी चर्चा हुई है, सीडीएस की पोस्ट की चर्चा जो है पहले भी हो चुकी है। जब कारगिल रिव्यू कमेटी बैठी थी 2000 में, उस टाइम पे अटल बिहारी वाजपेयी जो हमारे प्रधानमंत्री थे, उन्होंने कहा था कि एक सीडीएस होना चाहिए, लेकिन उसकी स्थापना नहीं हो पाई थी। Later, the group of ministers task force that studied the KRC report proposed that the CDS would be created. उसके कुछ समय बाद ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स ने भी सजेस्ट किया कि सीडीएस की पोस्ट जो है डेफिनेटली होनी चाहिए। 2011 में नरेश चंद्रा कमेटी ने भी कहा कि सीडीएस की पोस्ट होनी चाहिए, लेकिन थोड़ा सा बदलाव के साथ होनी चाहिए, जो कि कारगिल रिव्यू कमेटी ने सजेस्ट किया था। लेकिन स्टिल हमने कुछ कंक्रीट नहीं देखा। फाइनली शेकतकर कमेटी जो 2016 में आई, उसने भी कहा कि सीडीएस की पोस्ट होनी चाहिए। फाइनली अब जाके हमने सीडीएस की पोस्ट को तैयार कर दिया है। ये उसकी स्पेसिफिकेशंस हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। Post of CDS created in the rank of a 4 star general. सबसे पहली बात, salary and prerequisites equivalent to a service chief, यानी कि जो सैलरी और प्री रिक्विजिट्स हैं जैसे कि आर्मी, नेवी या, अ, एयरफोर्स के हैं सर्विस चीफ के, वही सैलरी और प्री रिक्विजिट्स इसके होंगे। 65 इयर्स इसकी मैक्सिमम सर्विंग एज डिसाइड कर दी गई है। उसके बाद बहुत ही अहम, CDS will also head the department of military affairs. ये जो डिपार्टमेंट है ये मिनिस्ट्री ऑफ Defence, रक्षा मंत्रालय के तहत एक नया विभाग बनाया गया है, जो कि यहाँ पर सैनिक मामलों के का विभाग है, ठीक है। ये पहले अवेलेबल नहीं था। इसके पहले Defence मिनिस्ट्री में कुछ और डिपार्टमेंट्स थे, department of defence, department of defence production, department of defence procurement and so on, ठीक है। लेकिन डीएमए का कोई डिपार्टमेंट अभी तक नहीं था। ये क्रिएट किया गया है सीडीएस के साथ ही। This has been created within the Ministry of Defence and function as its secretary. तो ये जो डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी होंगे, सचिव होंगे, वो भी सीडीएस ही होंगे। Finally he would be primus inter pares और फर्स्ट अमंग इक्वल्स। जैसे कि हम अपने प्रधानमंत्री के लिए बोलते हैं कि council of ministers headed by the chief minister, वैसे ही सर्विस चीफ जो हैं उन तीनों के वैसे तो बराबर हैं ये, लेकिन ये उनमें फर्स्ट अमंग द इक्वल होंगे, ये उनको भी जो है एक तरीके से हेड करेंगे। He would be primus inter pares and vested with the authority to provide directions to the three chiefs. तो ये बाकी थ्री चीफ्स को भी डायरेक्टिव्स देंगे। He will be the principal military advisor to the defence minister on all tri services matters. यही नहीं, यहाँ पर ये पीएम के प्रिंसिपल एडवाइजर होंगे, जो हमारा न्यूक्लियर कमांड है उसके लिए भी सीडीएस ही यहाँ पर प्रिंसिपल एडवाइजर डिक्लेयर किए गए हैं।
ठीक है, इनकी यूनिफॉर्म के बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको देना चाहता हूं। अगर हम देखें, ये जनरल बिपिन रावत हैं जो कि हमारे भारत के पहले सीडीएस डिक्लेयर किए गए हैं। इनका जो शोल्डर बैज है, यहाँ पर एक तो साथ में अशोका एम्बलेम होगा और एक होगा ट्राई सर्विसेज का क्रेस्ट। ठीक है, ये है ट्राई सर्विसेज का क्रेस्ट, ध्यान से। उसके बाद ये ट्राई सर्विसेज का क्रेस्ट इनकी कैप के ऊपर भी लगाया जाएगा। साथ ही में यहाँ पर जो गाड़ी का फ्लैग होगा, गाड़ी के फ्लैग में भी यहाँ पर ट्राई सर्विसेज का क्रेस्ट होगा। नेशनल फ्लैग तो होगा ही होगा, ट्राई सर्विसेज का क्रेस्ट भी होगा। बेल्ट में जो बकल होगा उसमें भी ट्राई सर्विसेज का क्रेस्ट होगा। ये खास बात है। और जो इनकी वर्किंग यूनिफॉर्म होगी उसमें जो बटन्स लगाए गए हैं उनमें भी ट्राई सर्विसेज क्रेस्ट जो है दिखाया गया है। तो ये बहुत ही यूनिक तरीके से बताया गया है कि ये जो है एक सीडीएस की ड्रेस है एज कंपेयर टू जो बाकी ड्रेसेस होती हैं उसमें आर्मी जो वायुसेना और नौसेना की अलग-अलग होती हैं वो यहाँ से अलग रखी गई हैं। क्लियर? आई होप क्लियर है। काफ़ी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ सीडीएस से किसी ना किसी तरीके का सवाल डेफिनेटली आएगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं Indian tri services command unit की। बहुत ही बेहतरीन एक कमांड यूनिट तैयार किया गया है। इसमें क्या हुआ है कि आर्म्ड फोर्सेस की स्पेशल ऑपरेशंस डिवीजन एक बनाई गई है। ध्यान से सुनिएगा, ए एफ एस ओ डी, ठीक है, ये एक फिलहाल एक स्पेशल ऑपरेशंस डिवीजन बनाई गई है। अभी इसको फुल डिवीजन का जो डेजिग्नेशन है वो नहीं दिया गया, ये कुछ समय के बाद दे दिया जाएगा, अभी तक नहीं दिया गया है। 2019 में ही इसकी स्थापना की गई है। ठीक है, आपको मालूम होगा कि हमारी जो तीन सेनाएं हैं, तीनों की अपनी अपनी स्पेशल फोर्सेस हैं। आर्मी की स्पेशल फोर्स जो है उसे पैरा कहा जाता है, पैराशूट रेजिमेंट कह सकते हैं आप इसे। नेवी की स्पेशल फोर्स को मार्कोस कहा जाता है और एयरफोर्स की स्पेशल फोर्स को गरुड़ कहा जाता है, राइट। अब जैसे हमने सीडीएस में किया कि तीनों सेनाओं के बीच में जो बेहतर कोऑर्डिनेशन करने की हमें ज़रूरत थी, बेहतर कोऑपरेशन करने की ज़रूरत थी, सिमिलर तरीके से जो तीनों सेनाओं के स्पेशल फोर्सेज हैं उनके बीच में कोऑर्डिनेशन को इंप्रूव करने के लिए एक ट्राई सर्विसेज कमांड यूनिट तैयार किया गया है। क्लियर? इसे कहा गया है armed forces special operations division. तो हर सेना के अंदर, आर्मी के अंडर एक स्पेशल फोर्स है, ठीक है, नेवी के अंडर एक स्पेशल फोर्स है और एयरफोर्स के अंडर भी एक स्पेशल फोर्स है। अब एक ऐसा कमांड तैयार किया गया है जिसमें इन तीनों ही सेनाओं के स्पेशल फोर्सेस के कुछ लोग इसके भाग, इसके सदस्य बनेंगे। क्लियर? यहाँ के इनके जो पहले चीफ हैं वो भी अपॉइंट कर दिए गए हैं। ये कौन है? मेजर जनरल ए के ढींगरा। और ए के ढींगरा जो है ये पहले पैरा एसएफ के ही बेसिकली एक स्पेशल कमांडो थे। Armed forces special operation division is tri services command of Indian armed forces, एक special tri services command of the Indian armed forces. Clear है? ये जो है ये फंक्शन करेंगे under the integrated defence staff. इसको लेकर अगर सवाल हैं तो अभी क्लियर हो जाएंगे, प्लीज़ वेट। ठीक है, इस डिवीजन में अभी तक 3000 ट्रेन कमांडोज जो है माना जा रहा है कि उनको इंक्लूड किया जाएगा to carry out warfare in jungles, at sea and attack और रेस्क्यू हेलीकॉप्टर ऑपरेशंस, यानी कि बहुत ही मुश्किल ऑपरेशंस जो हैं उनको यहाँ पर फाइट करने के लिए इन कमांडोज को ट्रेन किया जाएगा और इन कमांडोज को यहाँ पे रखा जाएगा। ठीक है, काफ़ी सख्त ट्रेनिंग होती है स्पेशल कमांडोज की, उनको यहाँ पे इंक्लूड किया जाएगा। इंटीग्रेटेड defence स्टाफ क्या चीज़ है? It is an organisation responsible for fostering coordination and enabling prioritisation across the different branches of the Indian armed forces. ठीक है, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, जैसा कि नाम बताता है इंटीग्रेटेड, बेसिकली आर्म्ड फोर्सेस की जितनी भी शाखाएं हैं, भारत की आर्म्ड फोर्सेस की जितनी भी शाखाएं हैं, उनके आपस में कोऑर्डिनेशन और और कोऑपरेशन बनाने के लिए आईडीएस बनाया गया था। ये एक संगठन है, it is composed of representatives. इसमें जो कई सारे प्रतिनिधि हैं, आप देख सकते हैं, इंडियन आर्मी है, इंडियन नेवी है, इंडियन एयरफोर्स है, एमईए के लोग हैं, defence research and development organisation DRDO के लोग हैं, ministry of defence, ministry of finance, कई सारे लोग यहाँ पे रखे गए हैं। ठीक है, इसके जो हेड हैं, it is headed by chief of integrated defence staff along with deputy chiefs of integrated defence staff. Body जो है एडवाइस और असिस्ट करती है the chairman of the chiefs of staff committee now held by CDS. ठीक है, so this is also very very important body, लेकिन ये काफ़ी पुरानी बॉडी है, so not to worry about it. कुछ लोगों के बच्चों में सवाल होगा दिमाग में, वो I think clear हो गया होगा। यहाँ पर एक और सवाल आपके दिमाग में आ सकता है कि अभी तक हमने बात की थी ट्राई सर्विसेज कमांड यूनिट की, राइट, जिसको हमने AFSOD के नाम से जाना, armed forces special operations division. अब अक्सर आपने नाम सुना होगा ट्राई सर्विसेज थिएटर कमांड का। इसको प्लीज़ कंफ्यूज ना करें, ये एक थिएटर है, थिएटर कमांड है रादर, ठीक है, और वो जो है वो आपका यूनिट है, उसमें कुछ लोग हैं, उसमें कुछ मेंबर्स हैं आर्मी के, वायुसेना के, नौसेना के, जो उसके मेंबर्स हैं। यहाँ पर tri services theatre command, Bharat के पास केवल एक ही ट्राई सर्विसेज थिएटर कमांड है अंडमान एंड निकोबार में। ये only integrated theatre command in India formed in 2001। It is a very small, small command with limited resources and there has been a demand to revert the control of command permanently to the Navy. ठीक है, ये सेपरेट चीज़ है। इसमें भारत का ये पूरा मैप दिखाया गया है, कितने कमांड्स हैं, यहाँ पर ये सिंबल्स दिखाए गए हैं दिखाने के लिए कि कौन सा कमांड किसका है। ये आर्मी का है, ये एयरफोर्स का है और ये नेवी का है। क्लियर। ये वाला जो कमांड है देख सकते हैं, ट्राई सर्विसेज कमांड है, तीनों ही सिंबल्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं। और ये वाला जो कमांड है ये ट्राई सर्विसेज है। अंडमान निकोबार की जो राजधानी है पोर्ट ब्लेयर, वहाँ पर ये लोकेटेड है। क्लियर। बाकी कमांड्स को आप यहाँ से देख सकते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं नो फर्स्ट यूज डॉक्ट्रीन के बारे में। No first use doctrine basically ये जो लफ्ज़ है इसका इस्तेमाल होता है न्यूक्लियर पावर के साथ। ठीक है, India adheres to no first use nuke doctrine, future depends on circumstances. Defense Minister said this on Twitter after visiting Pokhran, where India carried out nuclear tests in 1998 when Atal Bihari Vajpayee was the Prime Minister. तो यहाँ पर जो हमारे पोखरान में टेस्ट हुए थे अटल बिहारी वाजपेयी की प्रधानमंत्री के तहत, जी के जी के तहत, उन्होंने उस टाइम पे भी डिक्लेयर किया था कि हमारी एनएफयू डॉक्ट्रिन है। ठीक है, अब दोबारा से हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, उन्होंने दोबारा से रीआइटरेट किया, उस चीज़ को दोहराया कि हम एनएफयू डॉक्ट्रिन को बहुत प्रॉपरली फॉलो करते हैं।
NFU is a pledge taken by a country to not use nuclear weapons as a means of warfare unless a rival nation resorts to such an action first. मान लीजिए दो देश हैं, ए और बी, ठीक है। ए मान लीजिए भारत है, ठीक है। अब भारत, बी ने भारत के ऊपर अटैक करना शुरू किया। बी जो है अभी तक कन्वेंशनल वॉरफेयर कर रहा है, वो न्यूक्लियर वेपन यूज़ नहीं कर रहा, मान लीजिए, ठीक है। अब जब तक बी न्यूक्लियर वेपन यूज़ नहीं करेगा तब तक भारत अपना न्यूक्लियर वेपन यूज़ नहीं करेगा, यानी कि हम पहले इस्तेमाल नहीं करेंगे। जब तक जो विरोधी देश है वो इसका इस्तेमाल नहीं करता, हम इसका इस्तेमाल कभी नहीं करेंगे। ये हमारी पॉलिसी है। India adopted the NFU policy after Pokhran 2 test in 1998। ये पोखरान का दूसरा टेस्ट था। Asserting that its newly acquired arsenal will be used only as a deterrent. ठीक है, डेटरेंट यानी कि हम इसको केवल एक डिफेंस के लिए इस्तेमाल करेंगे, अटैक के लिए नहीं इस्तेमाल करेंगे। इसमें जो कुछ और फैक्ट्स आपको मालूम होने चाहिए, इससे सवाल आने के काफ़ी चांसेस हैं कि असल में दुनिया में सबसे पहले ये रेजोल्यूशन लेने वाला देश था चाइना। ठीक है, यूएसए ने कभी डिक्लेयर नहीं किया, यानी कि यूएसए की हो सकता है फर्स्ट यूज़ पॉलिसी भी हो। 1982 में सोवियत यूनियन ने भी प्लेज किया कि हमारी भी एनएफयू पॉलिसी है। हाउएवर 1993 में रशिया ने इस चीज़ को ख़त्म कर दिया था। पाकिस्तान ने भी ऐसी कोई कमिटमेंट यहाँ पे नहीं करी है। सो ये जानना ज़रूरी है, चाइना की है, उसके बाद बाकी तीनों की यहाँ पर नहीं है। इंडिया और चाइना की एनएफयू पॉलिसी है, बाकी तीनों की नहीं है। क्लियर? अब हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जिसका नाम है क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर की प्रोटेक्शन। ठीक है, इसके संदर्भ में एक सवाल आपके सामने है, Kudankulam nuclear power plant is situated in which state? Tamil Nadu, Maharashtra, Andhra Pradesh, Karnataka. इसका सही जवाब है तमिलनाडु। यहां पर हम बात करते हैं NPCIL admits malware attack at Kudankulam nuclear power plant. NPCIL हमारी nuclear power corporation of India limited, ये एक पीएसयू है, राइट, जो कि हमारी न्यूक्लियर पावर प्लांट्स को डेवलप करने में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। Kudankulam nuclear power project was attacked by a spyware identified as D track. अब आप एज्यूम कीजिए, मान लीजिए कि आपका जो कंट्री का जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है उसके ऊपर कोई स्पाईवेयर का अटैक हो गया है, कोई मालवेयर का अटैक हो गया है, राइट। उस केस में क्या होगा? उस केस में जो है कंट्री का एक बहुत ही क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, बहुत ही अहम जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बेसिकली कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है। D track is programmed to steal data and give the hacker or the threat actor complete control over all the infected devices by exposing its credentials and passwords. तो डी ट्रैक जो है अगर वो इन्फ्रिंज कर लेता है तो जो हैकर है उसके पास सारा डेटा चला जाएगा और साथ ही में क्रेडेंशियल्स और पासवर्ड्स चले जाएंगे, जो कि हमारे पावर प्लांट की सिक्योरिटी को कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं। ठीक है, the incident cast serious doubts on the India's readiness to protect its critical information infrastructure. Critical information infrastructure बहुत ही अहम इंफ्रास्ट्रक्चर होता है ये। इसमें क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड होती हैं?
क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर में बेसिकली वो सारी फैसिलिटीज़ आती हैं, सिस्टम्स और सारे फंक्शंस आते हैं हुज इनकैपेसिटी और destruction would cause a debilitating impact on national security, governance, economy and social wellbeing of a nation. For example, हमारा कोई भी पावर प्लांट है, कोई भी थर्मल पावर प्लांट है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट है, न्यूक्लियर पावर प्लांट है, कोई बैंक है जो कि मान लीजिए आरबीआई का सर्वर हैक हो जाता है, मान लीजिए किसी बड़े बैंक का एचडीएफसी का या फिर इसका सर्वर हैक हो जाता है, ठीक है, RBI stock exchanges, payment gateways का, ठीक है, information communication technology like satellite communication, कोई सैटेलाइट है जो डेटा हमारे को मिलना चाहिए नहीं मिल रहा है, हैक हो रहा है, सिविल एविएशन, रेलवेज, शिपिंग, ये सभी चीज़ें, ई गवर्नेंस है, स्ट्रैटेजिक पब्लिक एंटरप्राइजेज हैं, पी एस यूज़ हैं, अगर इसमें से कुछ भी जो है ये डेटा, ये सूचना जो है ये कहीं पर भी निकल जाती है, हमारे हाथ से निकल जाती है, किसी और के नियंत्रण में आ जाती है, तो ये भारत के हाथ खड़े कर सकती है। इतनी पावरफुल सूचना होती है ये, इसीलिए इसको प्रोटेक्ट करना बहुत ही अनिवार्य है। इसके लिए बेसिकली यहाँ पर बात हो रही है क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर की, ठीक है। कुदनकुलम पावर प्लांट जो है it is the largest nuclear power station in India. तो पहली बात तो न्यूक्लियर पावर प्लांट वैसे ही इंपॉर्टेंट है, ऊपर से ये भारत का सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर स्टेशन भी है। Situated in Kudankulam in the Tirunelveli district of southern India state of Tamil Nadu. Tamil Nadu में ये लोकेटेड है, तिरुनेलवेली वहाँ का जिला है। K K N N P P is scheduled to have 6000 reactors. Basically ये जो नाम है रिएक्टर का V V E R thousand reactors, जो कि कोलैबोरेशन से बनाए गए हैं रशिया के और nuclear power corporation of India limited, ठीक है, भारत और रशिया के कोलैबोरेशन से बनाए गए हैं with installed capacity of 6000 megawatt of electricity. Bharat में आपको लिस्ट बताना चाहूँगा कौन से कौन से जो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं already in operation. Rawatbhata Tarapur Maharashtra, Rawatbhata Rajasthan, Kudankulam Tamil Nadu, Kakrapar Gujarat, Kalpakkam Tamil Nadu, Narora UP और कैगा कर्नाटका। इसमें कुछ और हैं जो अंडर कंस्ट्रक्शन है। ये बेसिकली इन्हीं पावर प्लांट्स के ऊपर और कंस्ट्रक्शन चल रही है, जो कि नेक्स्ट हम एडवांस्ड रिएक्टर्स की अगर बात करें तो उसकी कंस्ट्रक्शन यहाँ पे चल रही है, ठीक है। I hope this clear. Next and last की बात कर लेते हैं जो है Indian crime cyber crime coordination centre I four C. Four C क्यों? बिकॉज इसमें चार सी हैं, साइबर क्राइम कोऑर्डिनेशन सेंटर। ये हाल ही में हमारे होम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया and also launch the national cyber crime reporting portal. इसकी जो स्कीम थी, the scheme to set up I four C was approved in October 2018 for two years to deal with all types of cyber crimes in a comprehensive and coordinated manner. लेकिन ये हाल ही में अप्रूव हुआ है, इसकी इनॉग्रेशन हुई है जनवरी 2020 में, ठीक है। जो national cyber crime reporting portal है is one of the components of the scheme. ध्यान देंगे, असल में जो स्कीम का नाम है वो है आई फोर सी। इस स्कीम के अंदर आता है एक और national cyber crime reporting portal N C R P, right. N C R P एक कंपोनेंट है और कई सारे कंपोनेंट्स हैं, उनको आप यहाँ पे देख सकते हैं। National cyber crime threat analytics unit, platform for joint cyber crime investigation team, national cyber crime forensic laboratory ecosystem, national cyber crime training centre, cyber crime ecosystem management unit, national cyber research and innovation centre. ये सभी जो हैं उसी के कंपोनेंट्स हैं, ठीक है।
एनसीआरपी अगर बात करें, it is a citizen centric initiative that will enable citizens to report cyber crimes. ये सबसे अहम क्यों है, हम इसके बारे में बात क्यों कर रहे हैं एनसीआरपी? ये बेसिकली ऐसा एक ऐसी पहल ली गई है जहां पर जो नागरिक हैं अगर वो चाहें तो कल को वो साइबर अपराध जो है उसकी रिपोर्टिंग कर सकते हैं through the portal with specific focus on crimes against women, children, particularly child pornography, child sex abuse material, online content pertaining to rapes and gang rapes, financial crime. किसी भी तरह का आपको लगता है कोई अपराध हो रहा है, आप भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके थ्रू आप रिपोर्टिंग कर सकते हैं, गवर्नमेंट का सहयोग होगा इसमें। इसमें regional cyber crime coordination centres will be set up at the state UT level and currently 15 states have given their consent to set it up. तो ऑलरेडी इसमें कुछ प्रोग्रेस शुरू हो चुका है, धीरे धीरे इसको और डेवलप किया जाएगा। क्लियर? इसी के साथ वीडियो को समाप्त करना चाहूँगा। Thank you for listening to me, all right, and जल्द ही हम और वीडियोस लेकर आएंगे। Please stay tuned and stay safe.